हेलो दोस्तों UPPCS वन जैसे आपके लिए लेकर आ रहा है क्विक रिवीजन सीरीज। हम आज इसका फिफ्थ जो जो पांचवा पार्ट है आज हम उसको डिस्कस कर रहे हैं। इसमें हम वो फैक्ट डिस्कस करते हैं जो UPPCS में बहुत बार पूछे गए हैं या जिनकी हमें ये उम्मीद है इनको पूछा जा सकता है, या वो फैक्ट जो हमें ये लगता है कि आपको बिल्कुल पता होने चाहिए इस एग्जाम की अगर आप तैयारी दिल से कर रहे हैं। तो इस कोशिश के साथ हम लोग यहाँ पर आपके लिए सीरीज लेकर आ रहे हैं। ये जो हमारी जो इन्फॉर्मेशन है ये हमारा टेलीग्राम चैनल है UPPCS वन संकल्प से सिद्धि, और हमारा जो व्हाट्सएप पे भी चैनल है इसी नाम से, वहाँ पर हम ये इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कराते हैं। लेकिन हम अब इसके ऊपर वीडियो सीरीज़ भी आप लोगों के लिए बना रहे हैं। और जैसा कि मैंने वीडियोस के नीचे मैंने कमेंट्स देखे, तो जो आप बच्चे रेकमेंड करते हैं, जैसे कि प्रहार मैगजीन के बारे में बहुत सारे बच्चे बोल रहे हैं कि सर मैगजीन करंट अफेयर करा दीजिए, या कुछ बच्चे अपनी साइड से और भी सलाह देते हैं, जैसे किसी ने कहा कि सर इकोनॉमिक्स के बेसिक टर्म्स करा दीजिए। तो देखिए चीज़ें जो ना एक फ्लो में ही होती हैं, आज ये चीज़ कराई है, कल ये चीज़ कराई है, सब चीज़ों का टाइम आएगा और धीरे धीरे सब चीज़ों को करेंगे। फिलहाल करंट अफेयर के बारे में जो मेरी अपनी अंडरस्टैंडिंग है, प्रहार मैगजीन तो हम उसके बारे में प्लान कर रहे हैं कि उसके ऊपर भी वीडियो बनाएं। साथ ही साथ जो आपकी आई दृष्टि जो किताब होती है घटना चक्र की, जो एक रामबाण के तौर पर देखी जाती है, आ, हम उसके ऊपर भी आ, प्लान कर रहे हैं कि हम वीडियो सीरीज़ लेकर आएंगे और जैसे ही वो मार्केट में अवेलेबल होगी एज सुन एज पॉसिबल हम वीडियो सीरीज़ आप लोगों के लिए लेकर आएंगे। फिलहाल हम चलते हैं आज के अपने टॉपिक पे जो है ज्योग्राफी का, और इसमें आज जो हम डिस्कस करेंगे मेजर रिवर्स डिस्कस करेंगे आपके नॉर्थ अमेरिका, यूरोप और अफ्रीका। करनी तो बेसिकली हमें पूरी दुनिया की है, साउथ अमेरिका भी देखना है, ऑस्ट्रेलिया भी देखना है, और सबसे इम्पोर्टेंट हमें एशिया भी देखना है। एशिया के साथ साथ फिर हमें इंटरनल इंडिया का भी देखना है, लेकिन एक वीडियो में हमारी एक लिमिटेड इन्फॉर्मेशन हो सकती है। तो चलिए आज हम चलते हैं नॉर्थ अमेरिका की जो रिवर्स हैं उनके साथ। देखिए नॉर्थ अमेरिका में ऐसे तो देखिए किसी भी कंट्री में बहुत सारी रिवर्स हैं, लेकिन हम जो कुछ इंपॉर्टेंट रिवर्स हैं हम उन्हीं पर ही फोकस करेंगे। तो एक रिवर सिस्टम है नॉर्थ अमेरिका में जिसका नाम है मिसिसिपी एंड मिसौरी। बेसिकली ये दो रिवर है, मिसौरी जो है वो ट्रिब्यूटरी है आपकी मिसिसिपी की। ये आपकी जो मिसौरी है अल्टीमेटली किस में गिर जाती है, ये आपका मिसिसिपी में गिरेगी, और मिसिसिपी फाइनली कहाँ पर जाती है, gulf of gulf of Mexico, यानी कि जो मैक्सिको की खाड़ी है वहां पे जाके मिसिसिपी गिरती है। अब जब रिवर किसी जगह जा रही है, किसी जगह गिर रही है, तो क्या है वहां पर वो डेल्टा भी फॉर्म करती है। मैं ऐसा नहीं है कि हमेशा डेल्टा ही फॉर्म करेगी, कुछ जगह पे एस्चुरी भी बनाते हैं, जैसे कि इंडिया की जो वेस्टर्न जो वेस्ट साइड में जाती है रिवर वो एस्चुरी बनाती है, जो ईस्टर्न साइड में है वो आपकी डेल्टा फॉर्म करती है। तो मिसिसिपी जो है वो आपका डेल्टा फॉर्म करती है कहाँ पर? आपकी गल्फ ऑफ मैक्सिको में। और ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है, वो जो डेल्टा बनता है वो आपका किस शेप का होता है? वो डेल्टा होता है आपका बर्ड्स क्लो, यानी कि चिड़िया के पंजे की तरह होता है, चिड़िया के पंजे की तरह से वो आपका डेल्टा होता है। तो ये आपका मिसिसिपी और मिसोरी के बारे में इतनी ही इंफॉर्मेशन बहुत है। ऐसे तो अब आप डिटेल में पढ़ने लगे कहाँ से ओरिजिन है, किस जगह से मिलेगी, कितनी लंबाई है, ये सारी डिटेल में हमें नहीं जाना। और अगर ये सारी चीज़ें देखनी भी हैं तो ये सारी चीज़ें होती हैं एक आपके फाउंडेशन कोर्स की, जहां आपको सारी चीज़ें बहुत डिटेल में बताई जाती हैं। फिलहाल हम क्विक रिवीजन कर रहे हैं तो हम अपने क्विक रिवीजन पर ही स्टिक करेंगे, ठीक है। अगली रिवर है आपकी Rio Grande river. Rio Grande river जो है ऊपर आपका, जैसे आप अगर देखें, देखिए मैप मेरा इतना अच्छा नहीं है लेकिन फिर भी मैं कोशिश, देखिए अफ्रीका ज़्यादा लग रहा है ये, ठीक है। ये हो गया आपका कनाडा, ये कनाडा, ये आपका नॉर्थ अमेरिका और ये आपका मैक्सिको। तो यहाँ पर जो है समवेयर यहाँ एक रिवर हुआ है जो इन दोनों के बीच में, नॉर्थ अमेरिका और मैक्सिको के बीच में एक बॉर्डर बनाती है। उस रिवर का नाम है Grande river, Rio Grande river. Rio के नाम से आप कंफ्यूज हो सकते हैं रियो डी जेनेरियो जो कि ब्राजील की कैपिटल है, हो सकता है कि आप इसे मान लें साउथ अमेरिका की रिवर है। एग्जाम में ये भी कंफ्यूजन, इतनी भी कंफ्यूजन बहुत है आपका क्वेश्चन गलत कराने के लिए। तो फिलहाल क्या है, रियो ग्रांडे रिवर जो है वो आपके नॉर्थ अमेरिका और मैक्सिको के बीच में बॉर्डर फॉर्म करती है और ये भी कहाँ गिरेगी, गल्फ ऑफ मैक्सिको में जाकर ये भी गिरती है, ठीक है। अगला है Saint Lawrence river. Saint Lawrence जो है ये भी आपकी नॉर्थ अमेरिका की रिवर है और इसके बारे में जो कुछ चीज़ें फेमस हैं, जो इम्पोर्टेंट है, ये इंटरनल जो है बिजिएस्ट इंटरनल ट्रेड रूट बनाती है दुनिया की। जो अगर देखा जाए बिजिएस्ट, बिजिएस्ट पोर्ट कौन सा है, रोटरडम, एम्स्टर्ड, एम्स्टर्डम, रोटरडम, ठीक है, जो बिजिएस्ट पोर्ट है, इंटरनल पोर्ट। लेकिन busiest internal water transport route कहाँ पर है आपका? देखिए अब मैं इसमें अब बिजिएस्ट रूट की बात हो गई है तो ये दो फैक्ट देख लेते हैं, ये भी पूछे जा चुके हैं। बिजिएस्ट रूट, हम वाटर की बात कर रहे हैं, सी रूट की, मतलब पानी वाले रूट की बात कर रहे हैं। ऐसे अब कुछ बच्चे ये कहेंगे सर रेलवे रूट तो ये है या रोड नेटवर्क ये है। इंटरनल, एक इंटरनल और एक एक्सटर्नल। इंटरनल में कौन सा है आपका, जो अभी हमने देखा Saint Lawrence river. Saint Lawrence river जो है ये world's busiest internal water transport route बनाती है। और एक्सटर्नल में जो है वो आपका अटलांटिक ओशन वाला है, अटलांटिक ओशन यानी कि महासागर, ये इसको फॉर्म करता है। ठीक है, सेंट लॉरेंस रिवर। और इसके ऊपर जो एक बड़ी खास इंपॉर्टेंट है, जो बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, वो ये है सेंट लॉरेंस जो नदी है, इसके ऊपर नियाग्रा जल प्रपात जल प्रपात होता है, यानी कि नियाग्रा वाटरफॉल, जो जो कि दुनिया का सबसे बड़ा वाटरफॉल है। Largest waterfall of the world is in North America, that is Niagara Fall. किस रिवर पर है? सेंट लॉरेंस रिवर पर है। और सेंट लॉरेंस जो रिवर है वो दुनिया का सबसे बिजिएस्ट इंटरनल रिवर सिस्टम यानी कि रूट भी फॉर्म करता है। तो ठीक है, अभी हमने मिसिसिपी मिसोरी देख लिया, रियो ग्रांडे देख लिया, सेंट लॉरेंस देख लिया, अब हम आगे बढ़ते हैं। तो आगे हम देखेंगे एक रिवर है जो बड़ी इंपॉर्टेंट है नॉर्थ अमेरिका की, उसका नाम है कोलोराडो रिवर। कोलोराडो रिवर जो है ये वहाँ एक बहुत ही ख़ास, बहुत ही जो यूनिक टाइप की जो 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 ज्योग्राफी है वो बनाती है, जिसका नाम है कैनियन। कैनियन वो होते हैं जो पहाड़ हैं, वो पत्थर जो उनको काटा हुआ है पानी ने, और बड़े ही खूबसूरत लगेंगे अगर आप उसको देखेंगे। तो ग्रैंड कैनियन जो है वो आपके नॉर्थ अमेरिका में, उसको किस रिवर ने बनाया है? Grand Canyon. अगर जो बच्चे हिंदी वाले थोड़े कंफ्यूज हो रहे हैं, इन्हें हिंदी में भी ग्रैंड कैनियन ही बोलते हैं। तो कोलोराडो रिवर से बनेगा क्या? ग्रेट ग्रैंड कैनियन। और इस नदी के ऊपर एक डैम है जिसका नाम है हूवर डैम। देख ट्रांसलेशन में हूवर लिखा हुआ है, अदरवाइज डैम का नाम है हूवर, हूवर, हूवर डैम। ठीक है, तो हमने रिवर्स देख लिया नॉर्थ अमेरिका की। एक बार हम इसे मैप के थ्रू भी देख लेते हैं। चलिए हम एक बार मैप ओपन करते हैं और मैप के थ्रू हम देखने की कोशिश करते हैं। ऐसा नहीं है जो भी हमने रिवर डिस्कस की है सबकी सब वहाँ पर मिलेंगी या सबकी सब यहाँ मैप अलग है। <laughs> अब देखिए, जैसे मैंने आपसे बताया था कि जो ये है आपकी मिसोरी, यहाँ से ओरिजिन है, ये है आपकी मिसिसिपी। मिसोरी आकर किस में गिर गई? आपकी मिसिसिपी रिवर में। और मिसिसिपी कहाँ आई? आपकी गल्फ ऑफ मैक्सिको में। और यहाँ पर ये डेल्टा फॉर्म करेगी। डेल्टा किस तरह का रहेगा? जैसे कि चिड़िया का पंजा हो, इस तरह से यहाँ पे डेल्टा बनाएगी। रियो डी ग्रांडे, यहाँ से आपके रियो ग्रांडे रिवर जनरेट हुई। और ये देखिए आपका ये मैक्सिको है, ये आपका नॉर्थ अमेरिका है। नॉर्थ अमेरिका और मैक्सिको, इन दोनों के बीच में क्या नेचुरल बॉर्डर बना रही है कौन? रियो ग्रांडे रिवर। और ये भी कहाँ गिरेगी? आपका गल्फ ऑफ मैक्सिको में गिरी। एक है यहाँ पे कोलोराडो रिवर। कोलोराडो रिवर के ऊपर क्या है आपका? ये बनाती है ग्रैंड कैनियन। और साथ ही साथ यहाँ पे डैम कौन सा है? Hoover dam. कौन सा डैम है? हूवर।
Hoover dam, ठीक है। अब जैसे अगर हम देख लें यहाँ पर एक जैसे कोलंबिया रिवर है, कोलंबिया कनाडा और यूएसए इन दोनों के बीच में है आपका। इधर आपकी हडसन रिवर है, ऐसे तो पोटोमैक रिवर भी है आपका, और भी बहुत सारी छोटी छोटी रिवर है, लेकिन ये मेजर रिवर सिस्टम है आपका नॉर्थ अमेरिका का, ठीक है। अब हम चलते हैं आगे और देखते हैं दूसरे कॉन्टिनेंट का। अब है देख रहे हैं हम अफ्रीका कॉन्टिनेंट के लिए। अफ्रीका में एक है आपकी जो है नाइजर नदी, नाइजर रिवर है। नाइजर नदी अफ्रीका में, ये बेसिकली इसको ऑयल रिवर के नाम से भी देख जानते हैं। नाइजर रिवर, इसका जो ये कहाँ पर गिरेगी आपका, falls into Gulf of Guinea and it is also known as oil river. इसको तेल की नदी के नाम से भी जाना जाता है। और ये नदी जो है गिनी की खाड़ी, गिनी, गल्फ ऑफ गिनी में ये गिरेगी। Niger river Gulf of Guinea में गिरेगी और इसे ऑयल रिवर के नाम से भी जाना जाता है। दूसरा जो नदी है आपकी वो है जाम्बेजी रिवर। जाम्बेजी जो नदी है ये आपका एक जो है विक्टोरिया फॉल, विक्टोरिया फॉल है आपका, और करीबा डैम, ये बहुत न्यूज़ में है आपका करीबा डैम, तो ये आप याद रखिएगा। करीबा डैम की आपको कंट्री याद रखनी है किस कंट्री में है, और आपको ये देखना है ये किस रिवर पर है। साथ ही साथ आपको विक्टोरिया फॉल जो है ये भी कई बार यूपीपीसीएस पूछ चुका है। Generally Angel Fall, Victoria Fall कई बार पूछ लेता है, इनको मैच दी फॉलोइंग मैच कीजिए कि ये किस रिवर के साथ है। कई बार पूछ लेता है कि इनमें सबसे ज़्यादा हाइट किसकी है, इस हिसाब से पूछता है, दुनिया में पूछेगा, अफ्रीका में पूछेगा। तो इस तरह से आप विक्टोरिया फॉल किस नदी पर है आपका जाम्बेजी रिवर पर, और डैम भी किस रिवर, ये करीबा डैम भी किस रिवर पर है, जाम्बेजी रिवर पर है, ठीक है। अब हम चलते हैं आगे और हम देखेंगे अगली और अगली रिवर, और वो है आपकी कोंगो, कोंगो रिवर, और उसी को बोलते हैं जायर रिवर, कोंगो रिवर, और इसी को कहते हैं जायर रिवर। इसमें क्या है बेसिकली, ये जो इक्वेटर है आपका, इक्वेटर, इक्वेटर आपका वो लाइन है जो जीरो डिग्री लाइन है, ऊपर 23 डिग्री एंड हाफ यहाँ पर है आपका ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, कर्क रेखा, और नीचे है 23.5 साउथ में आपकी मकर रेखा, यानी कि ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन। तो जो इक्वेटर है, इक्वेटर को दो बार कौन सी नदी क्रॉस करती है, वो है कोंगो। अब देखिए अगर इक्वेटर को दो बार क्रॉस कर रही है तो आप समझ ही सकते हैं कि इस नदी में पानी बहुत होगा, क्योंकि इक्वेटर पे बारिश बहुत है। तो इसके आपका कोंगो रिवर या जायर रिवर वो नदी है जो आपके इक्वेटर को दो बार क्रॉस करती है, और इसमें जो है वर्ल्ड फेमस दो आपके वाटरफॉल है, एक स्टैनले और एक लिविंग स्टोन। कौन कौन से? दुनिया के जो दो फेमस वाटरफॉल हैं, स्टैनले और living stone. Stanley living stone किस पर है? कोंगो या जायर रिवर पर। और आपका जो विक्टोरिया है वो किस पर है? जाम्बेजी रिवर पर। जाम्बेजी पर ही हमारा है करीबा डैम। ठीक है, हमने कोंगो देख ली, कोंगो या जायर के नाम से या जायरे, अगर हिंदी में देखें तो इसको जायरे नदी भी कहते हैं। तो हमने देखा इस तरह से स्टैनले और लिविंग स्टोन, ये आप लोग याद रखिएगा, ये बहुत कम जगह ये फैक्ट मिलते हैं, लेकिन इसको याद आपको रखना है। अब इसके बाद है एक नदी जिसको बोलते हैं लिम्पोपो, और लिम्पोपो जो है ये साउथ अफ्रीका से इसका ओरिजिन हो गया। और साथ ही साथ क्या है, जैसे ये आपका जायरे या कोंगो है, ये आपका इक्वेटर को दो बार क्रॉस करती है, इसी तरह से जो आपकी लिम्पोपो है ये ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न यानी कि जो मकर रेखा है, मकर रेखा को दो बार ये क्रॉस करती है। तो मकर रेखा को कौन सी नदी दो बार क्रॉस करती है? उसका नाम है लिम्पोपो रिवर। और जो ट्रॉपिक, जो इक्वेटर को दो बार करती है उसका नाम है जायरे रिवर या कोंगो रिवर। ठीक है, अब ये लिम्पोपो आपके साउथ अफ्रीका। अब जैसे यहाँ लिखा है हाई वेल्ड, जो वी ई एल डी है, आ, आगे हम देखेंगे कुछ घास के मैदान होते हैं, एक ट्रॉपिकल घास, एक आपकी टेम्परेट ग्रासलैंड, ट्रॉपिकल टेम्परेट। तो उसमें एक जो है वेल्ड वो आपकी टेम्परेट ग्रासलैंड है और वो आपकी साउथ अफ्रीका में पाई जाती है। ठीक है, तो अब हम इसको भी मैप के थ्रू एक बार देखेंगे, रिवाइज कर लेते हैं जल्दी से जो हमने नदियां देखी हैं। ये आपका अफ्रीका का मैप हो गया। जो आपकी नाइजर रिवर ये हमने यहाँ देखी थी, जो नाइजर रिवर है ये आपकी गल्फ ऑफ गिनिया यहाँ आपकी गिरेगी। और देखिए मैप <laughs> इतना आपको, मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को साफ दिख रहा होगा। ये देखिए कोंगो रिवर या जायर रिवर, कोंगो और जायर, ये आपके जो इक्वेटर है ये जीरो डिग्री लाइन इसको दो बार क्रॉस कर रही है। और इसके नीचे जब हम देखेंगे आ, आपका जो नाइजर रिवर है इसको also known as oil river, oil river. अब हम इसके आगे चलते हैं और आगे हम देखेंगे ये, ये जो है आपका यहाँ पे आप देख रहे हैं blue Nile, blue Nile, white Nile, और ये ब्लू नाइल वाइट नाइल दोनों मिलती हैं एक जगह है खार्तूम। मैंने नाइल के बारे में वहाँ पर नहीं बताया था, यहाँ बता देता हूँ। नाइल यानी कि नील नदी जो है खार्तूम, खार्तूम है कहाँ पर? सूडान।
साउथ सूडान, यहाँ पर ये खार्तूम में मिलेगी और फिर ये पहले तो ब्लू नदी, blue Nile and white Nile दोनों मिलती है खार्तूम सूडान में और फिर ये ब्लू नाइल बन जाती है, यानी कि नाइल कंप्लीट नाइल। जैसे देखिए यहाँ ब्लू है और यहाँ वाइट है, जब मिल जाएगी तो सिर्फ रहेगा नाइल और ये फिर जाती है आपकी और इजिप्ट के बाहर जाके आपका मेडिटेरियन सी में ये गिर जाती है। ठीक है, अब यहाँ जैसे इसका दो है, ये आपका लेक विक्टोरिया हो गया, लेक उसके बारे में हम आगे आगे देखेंगे। अब एक साथ सारे फैक्ट एक ही वीडियो में नहीं देखते हैं। ये जाम्बेजी रिवर, ये लिम्पोपो, लिम्पोपो जो है ये आपका आ, दो बार आपका लिम्पोपो रिवर आपकी दो बार ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन जो है, ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन या फिर मकर रेखा, मकर रेखा को ये दो बार क्रॉस करेगी। लिम्पोपो रिवर हो गया, जाम्बेजी रिवर, कोंगो रिवर, ऊपर नाइल देख लिया हमने, और इधर हमारा आ, हो गया नाइजर रिवर, नाइजर रिवर हो गई, और यहाँ आपकी नील नदी हो गई, नील नदी आप ये न, नाइल रिवर है और ये ब्लू नाइल है, ये वाइट नाइल है, और ये दोनों खार्तूम में मिलती हैं और फिर ये नाइल बन जाएगी। यहाँ एक कोंगो रिवर है जो कि इक्वेटर को दो बार काटती है और इसके नीचे ये जाम्बेजी रिवर है, ये आपको लिम्पोपो रिवर है, Limpopo river tropic of Capricorn को दो बार काटती है। अब इस तरह एक बार मैं दोबारा से यहाँ पर बता देता हूँ, Niger river known as oil river और ये गल्फ ऑफ गिनिया में गिरेगी। जाम्बेजी रिवर जो है आ, ये आपके इसके ऊपर करीबा डैम और करीबा डैम है और साथ ही साथ आपका Kariba dam, Victoria fall, Niger क्या है ऑयल रिवर और गल्फ ऑफ गिनिया में गिरेगी। कोंगो रिवर जो या जायर रिवर है ये आपका इक्वेटर को इक्वेटर को दो बार ये क्रॉस करती है और इस पर दो वाटरफॉल है, स्टैनले एंड लिविंग स्टोन, ये दो वाटरफॉल है। लिम्पोपो रिवर जो है ये आपकी साउथ अफ्रीका में इसका ओरिजिन है और ये आपका ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन या मकर रेखा को दो बार ये क्रॉस करती है। ठीक है, तो अब हमने इसका मैप भी देख लिया, ये वीडियो हमने देख ली है, तो अब हम इस पर आगे चलते हैं। देखिए अब जैसे आप लोग कह सकते हैं कि भाई अफ्रीका में तो ऑरेंज रिवर भी है, अफ्रीका में और भी रिवर है। अब ऐसे तो पढ़ने के लिए अब अफ्रीका इतना बड़ा अपने आप सबसे बड़ा कॉन्टे मतलब अगर in terms of number of countries देखा जाए तो सबसे बड़ा है, चौवन उसमें देश हैं।
अब हम सब सारे के सारे रिवर्स देखने लगे तो वो ना तो हमारे लिए पॉसिबल है, आ, फिर भी मैं तो कोशिश कर सकता हूँ क्योंकि मुझे तो यहाँ से देख के सिर्फ बोलना है, मैं तो बोल दूंगा, लेकिन आपको कितना याद रखना है या कितना याद रखने की आपकी कैपेसिटी है तो वो भी हमें देखना है। तो इसलिए हम वो चीज़ों को डिस्कस कर रहे हैं जो आप याद रखनी, जितनी मिनिमम आपको याद रखनी चाहिए, और हमारी ये उम्मीद है कि इनमें से कुछ ना कुछ आपको एग्जामिनेशन में हेल्प हो जाए। ठीक है, अब हमने देख लिया नॉर्थ अमेरिका और अफ्रीका का, अब हम आ गए यूरोप पर। यूरोप में भी कई सारी रिवर है। अब जैसे सबसे पहले हम देखते हैं वोल्गा नदी के बारे में। जो वोल्गा नदी है इसका जो ओरिजिन है वो आपका कहाँ से है? रशिया, यानी कि रूस में इसका ओरिजिन है। और ये गिरती कहाँ पर है? ये कैस्पियन सी में गिरेगी। और इसके साथ सबसे बड़ा फैक्ट क्या है, ये लॉन्गेस्ट रिवर है कहाँ की? यूरोप की। तो वोल्गा नदी जो है उसका ओरिजिन कहाँ से है? रशिया से है। ओरिजिन रशिया यानी कि रूस, और गिरेगी कहाँ? कैस्पियन सी, कैस्पियन सागर में जाके गिरेगी। और ये यूरोप की सबसे बड़ी नदी है। ठीक है, ये होगी आपकी वोल्गा रिवर। अब वोल्गा रिवर जो है, is the Volga river which connects the Baltic Sea to the Caspian Sea has historical been essential to Russian culture. Basically अब ये ये तो इन्फॉर्मेशन है कि वो बाल्टिक जो सी है और कैस्पियन सी है उन दोनों को ये जोड़ती है। और आपका वोल्गा रिवर रशिया से origin, longest river of Europe, Caspian Sea में अल्टीमेटली गिरेगी और किन दो सी को जोड़ती है? बाल्टिक एंड कैस्पियन सी को। ठीक है, अब हम इसके आगे चलते हैं। ये जो नदी है, अगली नदी, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ये इंपॉर्टेंट इसलिए है, जो डैन्यूब रिवर है ये मैक्सिमम नंबर ऑफ कंट्रीज से पास करती है। तो डैन्यूब रिवर जो है, अभी हमने देखा था ऊपर वोल्गा, अब डैन्यूब रिवर है, ये ब्लैक फॉरेस्ट है, कहाँ पर? जर्मनी में। जर्मनी के जो ब्लैक फॉरेस्ट है वहां से ये निकलती है और अल्टीमेटली गिरेगी कहाँ पर? ब्लैक सी में। तो ये बहुत बार यूपीपीसीएस ने पूछा है कंफ्यूज करके कि आपका जो वोल्गा है वो कहाँ पर गिरेगी और जो आपका डैन्यूब है वो कहाँ पर गिरेगी, मतलब किस जगह जाकर वो मिलेगी। तो ये बड़ी कंफ्यूजन हो जाती है। ऐसे तो आपको लगेगा कि इसमें क्या कंफ्यूजन वाली बात है, लेकिन एग्जामिनेशन में बहुत छोटी सी कंफ्यूजन है और आपका क्वेश्चन इधर का उधर के ऑप्शन ए है या बी है, इतनी ही कंफ्यूजन बहुत होती है आपके आंसर को गलत करने के लिए। तो इसको कंफ्यूजन को दूर कैसे कर सकते हैं? बार बार पढ़कर ही। कुछ चीज़ें पढ़िए, लिमिटेड चीज़ें पढ़िए, लेकिन बार बार पढ़िए। एटलीस्ट उसमें से जो क्वेश्चन आए उस पर आपकी गारंटी रहे कि भाई ये तो मैं ठीक करके ही रहूँगा या करके रहूँगी। ठीक है, तो डैन्यूब रिवर, उसका ओरिजिन कहाँ है? ओरिजिन है इसका ब्लैक फॉरेस्ट, कहाँ? जर्मनी में। ब्लैक फॉरेस्ट जो है वो आपने देखा होगा ब्लैक फॉरेस्ट पेस्ट्री बड़ी अच्छी है, चॉकलेट की उस पर टॉपिंग्स होती हैं, चॉकलेट मतलब ऐसे छील छील के उसके ऊपर डाला जाता है, वाइट बेस रहेगा, मतलब नीचे चॉकलेट वाइट बेस और उसके ऊपर वो चॉकलेट को ऐसे ही लगता है जैसे कि आ, आ, क्या कहते हैं पतझड़ वाला टाइम होता है ना, पत्ते गिरते हैं तो उस टाइप से उस पर वो गिरी रहेगी, बड़ी अच्छी है। कभी मौका मिला तो खिलाइएगा आप लोग मुझे। ब्लैक फॉरेस्ट जर्मनी में है और ये गिरती कहाँ पर है आपका ब्लैक सी में। और देखिए ब्लैक फॉरेस्ट है और ब्लैक सी है और ये सेकंड लॉन्गेस्ट रिवर है यूरोप की। और इसके साथ साथ क्या है जो बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है, ये दस देशों से टेन कंट्रीज से पास करती है। कितने देशों से पास करती है? दस से ये पास करती है। ब्लैक फॉरेस्ट से ओरिजिन है और ब्लैक सी में गिरती है। ब्लैक फॉरेस्ट से ओरिजिन और ब्लैक सी में ये गिरेगी। ब्लैक फॉरेस्ट कहाँ पर है आपका? जर्मनी में। अब एक क्वेश्चन जैसे हमने देखा ऊपर कैस्पियन सी, नीचे देखा आपका ब्लैक सी, तो एक क्वेश्चन ये भी बनता है कि भाई आपका कैस्पियन सी की तरफ कौन कौन सी कंट्री है। एक क्वेश्चन होता है ब्लैक सी की तरफ कौन कौन सी है। बहुत सिंपल सिंपल सी इनकी ट्रिक है, ट्रिक के थ्रू आप इसे याद कर सकते हैं ऐसे पूरी कंट्री के। भाई कैस्पियन सी के लिए ट्रिक है तारिक और आपका टी ए आर आई के, और आपका कैस ब्लैक सी के लिए है गुर्बत। तो वो भी हम अगली वीडियोस में देखेंगे बाद में कभी, अभी फ़िलहाल हमारा है रिवर सिस्टम के ऊपर। अब ये तो देखिए इसके ऊपर बना दिया कि ये वर्ल्ड हेरिटेज साइट है। अब ऐसे तो बहुत सारी वर्ल्ड हेरिटेज साइट हैं, आप इंडिया की ही याद रख लो भाई। कितनी हो गई, मेरे ख्याल से 43 हो गई हैं। तो लेटेस्ट वाली याद रखिएगा, यूपीएससी ने भी पूछा था अभी लेटेस्ट किस किस को मिला है, तो आप वो चीज़ें आपको याद रखनी है। लेटेस्ट वाली तीन बिल्कुल याद होनी चाहिए, और एक वो है जो मिक्स्ड है आपका, जो नेचुरल भी है और कल्चरल भी है, जो कि आपका है कंचनजंगा, वो आपका मिक्स्ड है, only mixed heritage world heritage site in India is Kanchenjunga. तो ये भी आप याद रखेंगे। और वर्ल्ड हेरिटेज स्टेटस देता कौन है? यूनेस्को देता है। ठीक है, अब हम इसके आगे चलते हैं। इसके आगे है आपका राइन रिवर। राइन जो राइन नदी है ये है आपका राइन जो है, राइन रिवर फ्लोज, ये जो स्विट्जरलैंड है वहाँ पे जो एल्प्स माउंटेन है वहाँ से निकलती है और किस किस को सेपरेट करती है? जर्मनी और नीदरलैंड। जर्मनी और नीदरलैंड। देखिए अभी हमने बात की थी आपका आ, अगर देखा जाए तो जो अमेरिका, नॉर्थ अमेरिका और मैक्सिको के बीच में नेचुरल बाउंड्री कौन बना रहा है आपका, कौन बना रहा है?
रियो ग्रांडे रिवर। इसी तरह से वोल्गा बनाती है नेचुरल बैरियर, और इसी तरह से जो राइन रिवर है वो जर्मनी और नीदरलैंड के बीच में बनाती है। आप जिसे इंडिया में भी देख सकते हैं, ये स्टेट के बीच में भी देख सकते हैं, जैसे कि यमुना आपका बाउंड्री बनाती है। तो इस तरह से कई सारी चीज़ें हैं, आप ये देख सकते हैं। It is Europe's busiest and most important waterway stretching. जो राइन रिवर है, राइन जो है बेसिकली वो इंडस्ट्रियल रीजन से निकलती है और इसीलिए बिजिएस्ट रूट है, क्योंकि रॉ मटेरियल को पास करने के लिए बहुत इसको यूज़ किया जाता है। वाटर वेज, इंडिया में भी वाटरवेज के लेकर बहुत ज़्यादा मतलब गवर्नमेंट की साइड से एफर्ट लगाए जा रहे हैं कि हम एक अल्टरनेट जो तरीका है ट्रांसपोर्टेशन का उसको जनरेट करें। पहले अगर आपसे देखें हम तो सिर्फ पाँच हुआ करते थे, लेकिन फिर गवर्नमेंट ने एक्ट लेकर आई तो 111 उन्होंने अनाउंस किए। ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा जाता है। एक तो यही कि जो इंडिया, जो यूपी में स्पेशली है वो किसका पार्ट है, नेशनल वाटरवेज वन का पार्ट है। और अगर वन टू फाइव तो बिल्कुल आपको पता होने चाहिए कौन कहाँ से कहाँ तक है और किसकी कितनी लेंथ है, रिवर सिस्टम या किस कैनाल को या किस लेक को वो जोड़ रहे हैं, ये आपको बिल्कुल पता होना चाहिए नेशनल वाटरवेज वन से लेके पाँच तक। और बाकी फिर और भी जैसे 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 आपको टाइम मिले आप वो चीज़ें देख सकते हैं। तो राइन रिवर आपका बॉर्डर किसके बीच में, जर्मनी और नीदरलैंड के बीच में। ओरिजिन कहाँ है, एल्प्स जो है माउंटेन स्विट्जरलैंड में, वहाँ से इसका ओरिजिन है। अब इसके बाद एक नदी है जो इम्पोर्टेंट है, ये इम्पोर्टेंट जो हम बोलते हैं वो इस बेस पर बोल रहे हैं कि ये एग्जाम में कितनी बार पूछी गई है या किस तरह से इनको पूछा गया है। आपका एक है लॉयर, लॉयर रिवर, लॉयर नदी जो है ये फ्रांस के, फ्रांस से इसका ओरिजिन है और गिरेगी कहाँ पर, ये आपका अटलांटिक ओशन में गिरेगी। और ये लॉन्गेस्ट रिवर है कहाँ की, फ्रांस की, लॉयर फ्रांस की। इसी तरह से फ्रांस से जुड़ी हुई एक और नदी है Seine, S E I N E, Seine river. और ये जो पेरिस जो है आपका पेरिस शहर, जिस तरह से दिल्ली शहर यमुना पर है, प्रयागराज आपका गंगा पर है, और भी बहुत सारे जो शहर हैं जो नदियों के किनारे हैं। बेसिकली नदी तो होती है सिविलाइजेशन को बनाने के लिए, जो बड़े-बड़े शहर हैं वो नदियों के ही किनारे हैं। तो जो आपकी सीन रिवर है उसके किनारे पर है पेरिस। पेरिस में हुआ था 2024 का ओलंपिक। ओलंपिक में इंडिया की क्या परफॉर्मेंस रही, और ओलंपिक में आपका जो, जो फ्लैग बियरर था हमारी साइड से ओपनिंग सेरेमनी में, क्लोजिंग सेरेमनी में, ये सारी चीज़ें आपको याद होनी चाहिए। और, और जो आपका है ओलंपिक, जो पेरिस ओलंपिक है उसका मैस्कॉट क्या था। और ये सारी चीज़ें खैर हम भी करेंगे, लेकिन मैं आपको बस एक बता रहा हूँ, हिंट दे रहा हूँ कि ये ये चीज़ें आपको बिल्कुल पता होनी चाहिए। अब इसके बाद है एक नदी जिसका नाम है पो रिवर। पो नदी जो है ये आपकी इटली, और ये आपका कहाँ पे जाती है? एड्रियाटिक सी में। और ये जो है लॉन्गेस्ट रिवर है कहाँ की? इटली की। अब इसने लेंथ ये भाई देखिए ये सब चीज़ें याद नहीं रखनी है, बस यहाँ तो लिखनी है तो लिख दी, लेकिन सारी चीज़ें ये आपको याद नहीं रखनी है। एक बार मैं जो यूरोप की नदी है इनको एक बार मैं फिर से रिपीट कर देता हूँ। आपका पहले देखे हमने वोल्गा, वोल्गा का ओरिजिन है आपका, वोल्गा देखी, और वोल्गा का ओरिजिन कहाँ है? रशिया, रूस। और ये लॉन्गेस्ट रिवर है कहाँ की? यूरोप की। गिरेगी कहाँ ये? कैस्पियन सी में। दूसरा इसके बारे में क्या चीज़ है, ये कनेक्ट करती है बाल्टिक सी को किससे? कैस्पियन सी से। दूसरी नदी है डैन्यूब रिवर। डैन्यूब जो है देखिए लॉन्गेस्ट तो है वोल्गा, और डैन्यूब जो है मैक्सिमम नंबर ऑफ कंट्रीज से पास कर रही है। कितनी कंट्री है? दस कंट्री। डैन्यूब का ओरिजिन है ब्लैक फॉरेस्ट जो कि है जर्मनी में, और जाएगी कहाँ? ब्लैक सी में। ब्लैक फॉरेस्ट से ब्लैक सी तक का इसका सफ़र है। और ये जो है बिजिएस्ट रूट बनाती है वहाँ पर, आ, नहीं वो है राइन, सॉरी डैन्यूब नहीं, डैन्यूब जो है दस कंट्रीज से निकलती है और ये सेकंड लॉन्गेस्ट रिवर है कहाँ की? यूरोप की। अब इसके बाद हम देखेंगे डैन्यूब हमने देख लिया, डैन्यूब वर्ल्ड हेरिटेज साइट भी है। फिर दूसरे नंबर तीसरा है, तीसरी नदी है आपकी राइन। राइन जो नदी है आपकी राइन रिवर, इसका ओरिजिन का है स्विट्जरलैंड, एल्प्स माउंटेन जो है स्विट्जरलैंड, और ये सेपरेट किस किस को करती है? जर्मनी और नीदरलैंड को। और ये यूरोप का बिजिएस्ट रूट बनाती है। और वाटरवेज, वाटरवेज से फिर मैंने याद आया था तो मैंने आपको बताया इंडिया में भी वाटरवेज किस तरह से, और ख़ास करके जो यूपी में है नेशनल वाटरवेज वन, उसका आप देखेंगे इलाहाबाद टू हल्दिया, प्रयागराज टू इतना कितने किलोमीटर है, 1600 कुछ किलोमीटर जो है वो आपको देखना है। फिर है लॉयर रिवर, लॉयर है आपकी फ्रांस में, और लॉयर से फिर मैंने बताया पेरिस, पेरिस में कौन सी नदी है? सीन रिवर है। फिर वहाँ पे बोल रहे थे आपसे पेरिस ओलंपिक, तो पेरिस ओलंपिक के बारे में भी हम एक वीडियो बनाएंगे। और लॉयर जो है वो कहाँ गिरती है अल्टीमेटली? अटलांटिक ओशन में। इसके बाद है आपका आ, इसके बाद हो गया आपका पो, पो रिवर। पो रिवर कहाँ है आपकी? इटली, इटली की लॉन्गेस्ट रिवर है ये, और ये जो है कहाँ गिरती है आपका? एड्रियाटिक सी में गिरेगी, और it's the longest river in Italy. ठीक है, अब हम इससे आगे चलते हैं, एक बार इनका भी मैप के थ्रू देख लेते हैं जो अवेलेबल है, ऐसा नहीं कि सबके सब। Volga river longest river, origin Russia, और गिरेगी कहाँ? कैस्पियन सी, ठीक है। अब डैन्यूब रिवर, डैन्यूब रिवर जो है दस कंट्रीज से पास होती है और इसका यहाँ ओरिजिन हो गया। और राइन रिवर, राइन रिवर आपका यहाँ ओरिजिन, ये पो रिवर है। सीन मैंने आप, आपको बताया था Paris France, Loire longest river of France आपका। इस तरह से आप देखते हैं थेम्स जो है वो आपका लंदन जिस पर बेस्ड है। नाइपर रिवर यहाँ डिनाइपर है, मतलब डी साइलेंट है तो नाइपर रिवर। और भी कुछ कुछ रिवर के नाम है, सारी रिवर हमें नहीं पढ़नी है। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई होगी और इस पर और भी डिटेल में जो चीज़ें हैं वो हम आगे देखेंगे और और भी टॉपिक्स पर वीडियो बनाते रहेंगे और हमें उम्मीद है कि आपको ये पसंद आएंगी। प्लीज़ इसे आप भी देखें, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें और इस पर कमेंट ज़रूर करें। देखिए अगर आपको अच्छा लगा है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं लगा है तो आप ये बताइए कि क्या अच्छा कर सकते हैं या कैसे अच्छा इसको और किया जा सकता है। अल्टीमेटली देखिए हम भी टाइम दे रहे हैं, आप भी टाइम दे रहे हैं, आप टाइम दे रहे हैं वो बहुत कीमती टाइम है, आप अपनी प्रिपरेशन वाला टाइम यहाँ पर दे रहे हैं। अगर वीडियो देखकर आपको दो तीन चीज़ें भी ऐसी मिलें कि भाई ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आपके एग्जाम में काम आ सकती है, तो हमारा हम हमारा काम सफल हो गया। लेकिन अगर आपने आधा घंटा बीस मिनट वीडियो पे दिया और आपको लगा कि ये मैं, मैं कुछ भी नया नहीं सीखा, तो वो हमारी विफलता है। तो हमारी विफलता से हमारी सफलता पे ले जाने में आप लोगों का बहुत बड़ा रोल है। तो पॉजिटिवली आप लोग इस रोल को बहुत अच्छे से प्ले कीजिए अपने को। हार्डली कुछ सेकंड लगेंगे अपनी साइड से जो भी आपको हमें फीडबैक देना है। मैं बिल्कुल इस चीज़ का बुरा नहीं मानूंगा, आप जितना नेगेटिव फीडबैक देंगे मुझे मौका मिलेगा अपने आप को सुधारने का, और हमारी टीम पूरी कोशिश करेगी कि हम अपने आप को और बेहतर से बेहतर करें। ठीक है, thank you, have a good day, bye.